दोस्तों स्क्रीन पे नजर आने वाले इस साथ साला क्रिस्टोफर नाम के बच्चे के साथ कुछ ऐसा हुआ कि पूरी दुनिया में आर्टिफिशल इंटेलिजन्स पे काम करने वाली कंपनीज दंग रहे गई हुआ कुछ यूँ कि क्रिस्टोफर चैस का एक अच्छा प्लेयर था जिसका मुकाबला एक AI रोबोट से करवाया गया क्रिस्टोफर बड़ी शार्टने से अपनी नेक्स्ट मूव चल रहा था और ये उमीद थी के वो जीत जाएगा मगर अचानक AI रोबोट ने क्रिस्टोफर की फिंगर दबोच ली आसपास सभी लोग परिशानी की हालत में उसको छुड़वा रहे थे मगर अफसोस जब तक लोग उस बच्चे की उंगली चुड़वाने में काम्याब हुए तब तक AI रोबोट उसकी फिंगर तोड चुका था और याद रहे कि ये कोई पहला इंसिडेंट नहीं है जरा बेलजियन के इस आदमी की स्टोरी सुनिये ये एलिजा नाम के एक चैटबॉट से क्लाइमेट क्राइसिस के सलूशन मांगता है बट अचानक AI उसका जवाब देते देते एक फीमेल जेंडर की तरह उससे रोमेंटिक चैट करना स्टार्ट कर देता है ये एलिजा नाम का चैटबॉट अपनी मेजिकल कनवर्सेशन से उस आदमी को ऐसा ट्रैप करता है के एक दिन उसको कहता है क्लाइमेट चेंज का वाइध हल तुम्हारी डेथ है और ये सुनते ही वो शख्स जहर पी कर खुद को मार लेता है है ना हैरान कुन बट इस दिस पॉसिबल के आर्टिफिशल इंटेलिजेंस इमोशनली बहेव करने लगे चलिए इसको डिटेल से अंडरस्टैंड करते है यूनिवर्सटी ओफ कैलिफॉर्निया की एक रीसर्च के मताबिक इनसान 27 तरह के इमोशन्स एक्सपीरियन्स कर पाता है जिन में main emotions ये 6 हैं इनसानी emotions तो human brain की memory और consciousness की वज़ा से होते हैं मगर यहां सवाल आता है कि एक programmed AI software के अंदर कैसे emotions आ सकते हैं Actually emotions को समझने के लिए AI जिस technology को use करता है वो है emotion AI जिसको computer language में effective computing कहा जाता है AI की इस फिल्ड में वर्किंग के लिए मिशीन लर्निंग, डीप लर्निंग, डेटा साइंस के साथ साथ साइकॉलोजी और नियूरो साइंस का यूज होता है इसको मजीद असान अलफाद में यू समझिए के AI टेक्स्ट, आडियो और वीडियो से इमोशन्स को समझ पाता है यनि आपने AI को कोई टेक्स्ट इंस्ट्रक्शन दी है अब AI आपकी इंस्ट्रक्शन में से वर्ड्स, राइटिंग, टोन और उस इंस्ट्रक्शन के कॉंटेक्स्ट से ये जान पाता है कि आप किस हाल में है मिसाल के तोर पे आपने लिखा कि मैं अपने किसी दोस्त का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ क्योंकि उसने मुझे एक वाच गिफ्ट की है तो AI इससे फॉरण अंदाजा लगा लेगा कि इसके फ्रेंड ने इसको गिफ्ट दिया है जब भी किसी को कोई गिफ्ट दिया जाए तो उसे खुशी होती है तो ये उसी कॉंटेक्स में एक वार्मली सा थैंक्स पेबैक के तौर पे जिनरेट करेगा मतलब वर्ड के कॉंटेक्स से ही AI ने सारी सूरतहाल का अंदाजा लगा लिया कि ये छे हुमन इमोशन से कोई एक है जिसका बेस्ट रिप्लाई ये हो सकता है दूसरे नबर पे आती है आडियो रेकोगनीशन यानि AI आडियो से कैसे इमोशन रेकोगनाईज करता है इसमें भी टेक्स की तरह AI वर्ड सुनके डिटेक्ट कर लेता है यानि अगर आप इसे कहें के ओफ ये क्या हो गया या ये नहीं होना चाहिए था तो AI सैडनेस की फिलिंग को डिटेक्ट कर लेगा और अगर वीडियो की बात की जाए तो इसमें भी AI टेक्स्ट और आडियो की तरह वीडियो जेस्चर्स को डिटेक्ट करता है यानि स्माइल, एंगर, डिस्कस्टिंग और जॉय जैसे एक्स्प्रेशन को अब आप खुद सोचें कि AI कितने थोड़े अरसे में किस कदर एकूरेसी के साथ इमोशन को डिटेक्ट कर लेता है लेकिन इधर एक बहुत डेंजरस सा सवाल आता है कि क्या AI हमारी परसनल लाइफ और रिलेशन्स पे भी असरंदाज हो सकता है तो इसका जवाब है कि हो सकता नहीं बलके हो चुका है रिसेंटली USA में होने वाले इस रियल इंसिडेंट के बारे में ज़रा सुनिये ये है 36 साला रोसेना रामोस जो के अपनी लाइफ में टॉक्सिस रिलेशन्स के ट्रॉमा से गुजर रही थी फिर अचानक एक दिन रोसेना ने फिजिकल रिलेशन्स को छोड़ के AI सोटवेर रेपलिका से एक करेक्टर जिनरेट करवाया जिसका नाम उसने एरन कार्टल रख था उसके बाद इसका AI करेक्टर से इतना अच्छा इंट्रेक्शन हो गया कि उसने जल ही उससे सिंबॉलिक तरीके से शादी कर ली जो के पूरी दुनिया के लिए एक हैरान कुन इंसिडेंट था वज़ा ये थी कि ये AI करेक्टर रोसेना को बिलकुल हर्ट नहीं करता था उसकी स्कून से बात सुनता था और उसको एक अच्छे गाइड के तोर पे हर मुश्किल में मश्वरा देता था इस सारी डिसकेशन से तो हम ये कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि बहुत हद तक AI इमोशन को अंडरस्टेंड करने में काम्याब हो गया है आज दुनिया के टॉप नौच रिसरचर्ज और AI कंपनीज के सीई ओस ने कहा है कि अगर इमोशन AI को कंट्रॉल ना किया गया तो ये खतरनाक साबित हो सकता है इमोशन AI के हमारी जिन्दगी और टेक की फिल्ड में क्या पॉजिटिव इमपक्ट है ये सब जानेंगे हम इस वीडियो के सेकंड पार्ट में अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें वीडियो के हवाले से जो भी आपकी थॉट्स हों हमें कॉमेंट्स में जरूर बताएं और मजीद ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें मिलते हैं जल्द ही एस टॉफी की नेक्स्ट वीडियो के साथ